कल है इंडिपेंडेंस डे तो सबसे पहले तो happy Independence Day to all of you. अब क्योंकि हमारे देश के लिए ये इतना बड़ा दिन है तो कुछ खास बनाना तो बनता है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ ट्राई कलर ढोकला। इसे हम तिरंगे के रंग में बनाने वाले हैं। बहुत ही ईजी रेसिपी है, बहुत ही यमी और बिल्कुल स्पॉन्जी बन करके तैयार होता है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और सबके साथ मिल करके इस दिन को सेलिब्रेट करें। तो चलिए फटाफट से आज की इस सुपर यमी रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो मैंने यहाँ पर एक बोल में 200 ग्राम बारीक सूजी ली हुई है। अगर आपके पास बारीक नहीं है तो आप उसे ग्राइंड कर लें। नेक्स्ट मैं इसमें 50 ग्राम दही ऐड कर रही हूँ। मैं यहाँ पे खट्टी दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। इसके अलावा इसमें एक बड़ा चम्मच अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, एक चम्मच नींबू का रस, दो से तीन चम्मच ऑयल, नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च पाउडर और इन सारी चीज़ों को हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे। मैं इसमें हाफ कप पानी का यूज़ कर रही हूँ। एक बार में बहुत सारा पानी ऐड नहीं करना है, वरना हमारा बैटर गीला हो जाएगा। बैटर को तैयार कर लेने के बाद हमें इसे लगभग 15 से 20 मिनट के लिए रेस्ट पर रखना होगा। इसके बाद हम इसे ढोकला बनाएंगे। कुल 15 से 20 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि जो बैटर है वो बहुत ज़्यादा थिक हो चुका है पहले के मुताबिक। जो सूजी है वो काफ़ी अच्छी तरीके से फूल चुकी है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, लगभग दो से तीन चम्मच, और इसे हमें अच्छी तरह से मिक्स कर देना है। बैटर हमारा कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी का होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पतला या फिर बहुत ज़्यादा गाढ़ा हमें नहीं चाहिए बैटर। बैटर हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसे तीन भागों में बांट देंगे क्योंकि आज हम इसे ट्राई कलर में बनाने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे बैटर को तीन भागों में बांट दिया है। एक भाग को हम सिंपल रहने देंगे और बाकी के जो दो पार्ट्स हैं उनमें हमें फूड कलर्स ऐड करना है क्योंकि हम इसे तिरंगे के रंग में बनाएंगे। तो फर्स्ट पार्ट में मैंने ग्रीन फूड कलर और एक जो पार्ट है इसमें मैं ऑरेंज फूड कलर ऐड कर दे रही हूँ और इन्हें हमें अच्छी तरह से मिला देना है। फूड कलर बहुत ज़्यादा ऐड न करें, बस दो से तीन ड्रॉप्स, इतना काफ़ी है। बैटर हमारा रेडी हो चुका है और इधर जिस बर्तन में मैं ढोकला को पकाने वाली हूँ मैंने उसे ऑयल से अच्छी तरह से ग्रीस कर लिया है। सबसे पहले हमें नीचे वाले लेयर को पकाना होगा। तो जो ग्रीन वाला पार्ट है उसमें मैं क्या कर रही हूँ, आधी छोटी चम्मच फ्रूट सॉल्ट ऐड करेंगे। इसे एक्टिवेट करने के लिए थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला देना है। फ्रूट सॉल्ट ऐड करने के बाद हमें इसे बिल्कुल भी रेस्ट पे नहीं रखना है, हम फटाफट से इसे डालेंगे पकने के लिए। तो जो बर्तन है उसमें हमें बैटर डाल देना है। इसे हल्का सा टैप कर देंगे ताकि जो एयर बबल्स हो वो निकल जाए। इससे जो ढोकला बनेगा वो काफ़ी अच्छा सॉफ्ट बनकर तैयार होता है। इधर मैंने एक कढ़ाई में पानी डालकर गर्म होने के लिए रख दिया था। इसके ऊपर मैंने एक स्टैंड रखा हुआ है, आप चाहे तो कोई भी स्टील का बर्तन रख सकते हैं ताकि ये तले से हल्का ऊंचाई पर आ जाए। बैटर वाला बर्तन हमें इसमें डाल करके और इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकने देना है। जब तक नीचे वाला लेयर पक रहा है तब तक जो बीच वाला लेयर है उसे हम रेडी कर लेते हैं। इसमें भी हमें फ्रूट सॉल्ट ऐड करना है, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला देना है।
पाँच मिनट के बाद जब हमारा ये लेयर पक जाएगा नीचे वाला, इसके बाद हमें इसमें बीच वाला लेयर डाल देना है, क्योंकि गर्म है बर्तन, इसे थोड़ा सावधानी से इसे टैप करेंगे और इसे भी हमें पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकने देना है, ताकि जो लेयर्स हैं वो बस हल्का सा सेट हो जाए। अब जो ये सबसे लास्ट में जो सबसे ऊपर वाला लेयर बचा हुआ है, इसमें भी हमें फ्रूट सॉल्ट डालना है और इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसे अच्छी तरह से मिला देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो लेयर्स हैं वो काफ़ी अच्छे तरीके से ना सेट हो चुके हैं। अब हम क्या करेंगे कि जो सबसे ऊपर वाला लेयर है उसे हमें इसमें डाल देना है। बर्तन को हमें हल्का सा टैप कर लेना है। फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखिए कि जब गर्म हो उसी वक्त आपको कर लेना है। ये नहीं कि आप पहले ठंडा होने का वेट करेंगे, इसके बाद आप इसमें दूसरे लेयर्स ऐड करेंगे, ऐसा हमें नहीं करना है। ऊपर वाला लेयर डाल देने के बाद अब हमें इसे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर पकने देना है। तो फ्रेंड्स, मेरा यहाँ पे जो ढोकला है वो अच्छी तरह से पक चुका है। मैंने इसे चेक कर लिया। मैं एक बार इसे वापस से चेक करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि जब भी अगर आप चेक कर रहे हैं, चाहे केक चेक कर रहे हो या ढोकला चेक कर रहे हो, आप हमेशा बीच में डाल के चेक करें, तभी आपको पता चलेगा कि वो अच्छी तरह से पका है या नहीं पका है। आप देख सकते हैं कि जो ढोकला है वो काफ़ी अच्छे तरीके से पक चुका है, बिल्कुल भी चिपक नहीं रहा है टूथपिक में, यानी कि बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। अब हम क्या करेंगे कि नाइफ़ की मदद से इसे पहले साइड से निकाल लेंगे और इसे हमें एक प्लेट में निकाल लेना है। ढोकला हमारा बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। जो तीनों लेयर्स हैं वो बिल्कुल अलग-अलग हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है दिखने में। ढोकला हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हम इसमें फाइनल टच देंगे जो है तड़का, क्योंकि बिना तड़का के ढोकला अधूरा अधूरा सा लगता है। तड़के के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, इसमें एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे, थोड़े से कड़ी पत्ते, हरी मिर्च और थोड़ी सी ये सरसों मैं ऐड कर दे रही हूँ। इसे डाल देने के बाद इसमें ऐड करूँगी पानी और साथ ही में थोड़ा सा शुगर ऐड कर दूँगी। इसे अच्छी तरीके से मिला देना है और बस इसमें जब बॉईल आ जाएगा यानी कि तड़का रेडी है। तड़का को अब हम डालेंगे ढोकला के ऊपर और अब हम इसे कर लेंगे कट। कट करने से ही आपको पता चल रहा होगा कि जो ढोकला है वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है, बहुत ही सॉफ्टली ये कट हो रहा है।
तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ आपसे किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए।